हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे केल्विन के बारे में। देखिए, इसके पहले की वीडियो में हम लोगों ने exposure, वाइट बैलेंस और सब कुछ काफ़ी हद तक हमारी सीरीज़ में कवर किया है, पर आज जो है हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएंगे एंड फोटोग्राफर्स के जो चहीता या फिर सिनेमाटोग्राफर्स का सबसे चहीता जो वाइट बैलेंस का सेटिंग टूल है वो है केल्विन, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपको जो है ये सीरीज़ पसंद आ रही है, हमारी चैनल पसंद आ रही है, तो फिर क्यों ही आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर करिए उन सारे फोटोग्राफर्स सिनेमाटोग्राफर्स को जिनको जो है और ज्ञान अपनी इंडस्ट्री में प्राप्त करना है। सो, आपको जो है हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना चाहिए, वहाँ पर भी जो है हम बहुत सारे ऐसी टिप्स डालते हैं। मेक श्योर करिए कि आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। सो, अब हम बात करेंगे केल्विन के बारे में। केल्विन जो है इसका मतलब है कलर टेम्परेचर। देखिए, जैसे आप वेदर में जाते हो, मतलब बहुत ही गर्मी के माहौल में काम करते हो या फिर ठंड में काम करते हो, आप क्या कहते हो कि यार 40 डिग्री सेल्सियस थी, अरे यार 30 डिग्री थी, अरे यार 16 डिग्री थी। हम कैसे डिग्री कहते हैं, राइट? जब भी हम जो टेम्परेचर होता है उसको सेल्सियस में कहते हैं, ये 16 डिग्री सेल्सियस है, 20 डिग्री सेल्सियस है, तो हम जो है हमारा जो वेदर है उसका टेम्परेचर कह रहे हैं। एग्जैक्टली वैसे ही जब हम लोग केल्विन की बात करते हैं तो केल्विन में वो कलर टेम्परेचर की बात करते हैं। जैसे ही हम लोग कलर टेम्परेचर की बात करें तो डिग्री में हम लोग सेल्सियस को सी कहते थे, तो कलर टेम्परेचर में केल्विन को के कहते हैं। आपके camera के अंदर अगर आपका camera एंट्री लेवल है तो वहाँ पे मोड्स दिए होंगे, डे लाइट, टंगस्टन, ये सारी चीज़ें, और वहाँ पे ऊपर भी लिखा हुआ रहेगा हर मोड के ऊपर कि वो 5200 के है, 3200 के है, तो ये के उसके ऊपर भी लिखा गया रहेगा। पर अगर थोड़ा सा semi professional advance level camera रहेगा तो श्योरली उसके अंदर केल्विन का ऑप्शन दिया गया रहेगा। जैसे ही आप केल्विन के ऑप्शन के अंदर जाते हो, आपको जो है वहाँ पे 2000 केल्विन से लेके 10000 केल्विन तक का जो है आपको पूरा रेंज मिलता है। अभी ये रेंज क्यों दिया गया है, इसका क्या मतलब है? जब आप एक कैंडल को देखते हो तो कैंडल में सबसे नीचे जो पार्ट रहता है वो सबसे ज़्यादा गर्म होता है, पर वो दिखता कैसा है, एकदम ही ज़्यादा ब्लू। और जैसे जैसे वो ब्लू अपना कलर थोड़ा सा वाइट करता है, लाइट करता है, वो धीरे धीरे ऊपर आने लगता है एंड then वहाँ पे ऑरेंजिश या रेड कलर या बहुत ही ज़्यादा डीप रेड कलर मिलता है। तो ये जो पूरी रेंज आपको एक कैंडल में या एक हॉट फायर में दिखती है, एग्जैक्टली वैसे ही आपका कलर टेम्परेचर मतलब केल्विन बनता है।
2000 का जो आपका केल्विन है वहाँ पे आपको जो है जो भी आप सीन शूट करते हो वो पूरा का पूरा ब्लू दिखेगा, क्योंकि वो कंसिडर कर रहा है कि आप जो है सबसे वार्म टेम्परेचर में है, मतलब बहुत सारा अगर वार्म टेम्परेचर है इसीलिए आपने जो केल्विन है वो ब्लू मतलब 2000 का केल्विन सिलेक्ट किया है। जब आप एक वार्म कलर का जो सिचुएशन है उसमें बहुत ज़्यादा ब्लू कलर से शूट करते हो, कूल कलर से शूट करते हो एक वार्म एनवायरनमेंट में, तो ऑटोमेटिकली आपको जो फ़ोटोज़ आते हैं वो न्यूट्रल हो जाते हैं। एक वार्म एनवायरनमेंट है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा जो है सनलाइट है या काफ़ी हद तक जो है सनराइज़ जैसा शॉट है, बहुत ज़्यादा आपको येलोइश रेडिश दिख रहा है। अगर आपको उसको बैलेंस करना है तो आपको जो है जो भी आप शूट कर रहे हो वो आपको ब्लू टोन में शूट करना होगा। तब जो है ये दो कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स मतलब वार्म और कूल, ये दोनों जब आमने सामने होंगे तब जाके आपको जो सीन दिखेगा वो पूरा का पूरा वाइट दिखेगा, मतलब न्यूट्रल दिखेगा। सारे स्किन टोन, सारे कपड़े के कलर्स बहुत ही नेचुरल और परफेक्ट आएंगे। सो, जब आप 2000 केल्विन पे रहते हो वो ब्लूइश होता है, एंड then धीरे धीरे 2000 से 3000, 3000 से 4000, 5000, 10000, जैसे जैसे आप आगे जाते हो वैसे वैसे वो ब्लू का थोड़ा लाइट ब्लू हो जाता है, फिर थोड़ा सा whitish and then proper white होता है 5200 पे, एंड उसके बाद थोड़ा सा वार्म, वार्म और वार्मर वार्मर होते होते ऑरेंजिश और फिर रेडिश जैसा ऑरेंज हो जाता है जो 10000 केल्विन पे होगा। सो, आप देख सकते हो कि पूरी जो रेंज है उसमें अगर आप सबसे एंड पॉइंट पे आते हो, मतलब 9000 या 10000 केल्विन पे आते हो, तो जो भी आप सीन शूट कर रहे हो वो बहुत ही ज़्यादा वार्म दिखता है, बहुत ज़्यादा रेडिश दिखता है। अभी आप कहोगे कि यार अगर मैं कोई भी ऐसी सिचुएशन में हूँ जो बहुत ज़्यादा ब्लूइश है, ब्लूइश सिचुएशन कब होती है? जब आप जो है क्लाउडी वेदर, मतलब बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और बारिश के बाद जो आप सीन देखते हो आपकी आंखों से कितना ब्लूइश लगता है। विंटर सीज़न हो गया या फिर आप बहुत ज़्यादा स्नोई एनवायरनमेंट में हो, ठीक है, स्नोई एनवायरनमेंट में काफ़ी ज़्यादा ब्लूइश एनवायरनमेंट दिखता है अपनी खुद की आंखों से भी। तब जो है अगर आप केल्विन ज़्यादा बढ़ा देते हो, मतलब 6000, 7000, 8000 ऐसा केल्विन रखते हो, तो आपका camera का जो कलर टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा वार्म हो चुका है और जो सिचुएशन जिसमें आप शूट कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा कूल है। तो कूल सामने है और वार्म आपके camera के अंदर है, तो अब जो आप देखते हो वो एकदम ही न्यूट्रल, मतलब white tone, proper skin tone आपको मिलता है। आपने देखा पहले वाले में भी कॉन्ट्रास्टिंग हो गया था और दूसरे सिचुएशन जो मैंने अभी समझाई उसमें भी आपको कॉन्ट्रास्टिंग हो गया। अभी जैसे ही आप बात करते हो सेंट्रल लेवल पे, मतलब 5000 के केल्विन के आसपास, मतलब 4700 से लेके 5500, इस रेंज के केल्विन की जब आप बात करते हो जहाँ पे आपको वाइट मिलता है, तो आप सोचोगे भाई ठीक है मैं तो हमेशा ये वाइट पर ही रखूँगा, तो जब भी कोई भी सिचुएशन होगी मुझे हमेशा जो कलर्स होंगे वो परफेक्ट मिलेंगे। गलत।
जब हम लोग जो है ऐसी सिचुएशन होती है, जैसे अगर आप एलईडी लाइट पे काम करते हो, फ्लैश लाइट पे काम करते हो, प्रॉपर नॉर्मल अच्छी खासी डे लाइट पे काम करते हो, या ऐसी कोई भी सिचुएशन जहाँ पे जो है proper white light, white colour जो है चेहरे के ऊपर आ रहा है, ऐसी सिचुएशन में जब आप 4700 के लिए या फिर आप 5300 या 500 तक ये जो रेंज में जब आपका camera Settings रखते हो Kelvin का, तब जो है आपको हमेशा प्रॉपर वाइट टोन आएगा, मतलब प्रॉपर स्किन टोन आएगा। सो एज अ फोटोग्राफर या सिनेमाटोग्राफर आपको इतना ही समझना है कि जब आप Kelvin के camera Settings करने बैठते हो, सबसे पहली होती है 2000 से लेके 5000 के बीच की, जो बहुत ही कूल कलर होता है। तो जब भी वार्म सिचुएशन रहेगी आपको एनालाइज करना है आपकी आंखों से, वार्म सिचुएशन रहेगी जैसे पोटा लाइट, टंगस्टन लाइट वगैरह, तब जो है 2000 से 5000 में रखिए। फिर जो है आती है न्यूट्रल, जहाँ पे डे लाइट है, proper normal sunlight, LED light, colour मतलब वाइट कलर की लाइट है, तब आप जो है 4700 से लेके 5500 तक रखिए। एंड फिर अगर आप ऐसी कोई लाइट में हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा कूल लाइट है, जैसे क्लाउडी वेदर हो गया, बहुत ज़्यादा कूल कलर्स है, जैसे कोई डीजे लाइट भी है जो बहुत ही ज़्यादा ब्लू एनवायरनमेंट वाली है, अगर कूल टोन्स में आप शूट कर रहे हो, कूल सिचुएशन में, विंटर सीजन में या वाइट टोन में, वाइट बर्फ़ के बीच में शूट कर रहे हो, ऐसी सारी सिचुएशन में आपको आपका Kelvin जो है साढ़े पाँच हज़ार के ऊपर, मतलब सात आठ हज़ार Kelvin पे लेके जाना पड़ेगा। तो यही सारी सिचुएशन जो टेम्परेचर माहौल जो आप शूट कर रहे हो, पहले आपको उसको देखना है एंड उसके अकॉर्डेंस में, उसके अपोजिट में जो है आपको आपके camera के अंदर सेट करना है। वार्म है तो कूल, कूल है तो वार्म, नॉर्मल है तो उसके सामने नॉर्मल। जैसे ही जो है आप ऐसा Kelvin अपने camera के अंदर सेट करते हो तो आप जो है काफ़ी हद तक जो है प्रॉपर कलर्स आपके camera के अंदर कैप्चर कर सकते हो। इसके लिए फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी लोग जो है कलर टेम्परेचर का एक मीटर भी यूज़ करते हैं, जिसमें आप जो भी सिचुएशन में हो आपको बस वहाँ पे बटन दबाना है और वहाँ पे उसके कलर टेम्परेचर का जो रेंज है वो वहाँ पे लिख के आ जाती है। वही चीज़ जो है आपको आपके camera में सेट करनी है और आपका काम हो जाता है। पर अगर आपको जो है इतने महंगे कलर मीटर्स वगैरह नहीं लेने हैं तो ट्रायल एंड एरर से जो मैंने अभी आपको समझाया वैसे भी आप आपका Kelvin सेट कर सकते हो।
जिन जिन लोगों को भी जो है Photography और Cinematography एकदम ही डिटेल में सीखनी है और प्रोफेशनल लेवल पे जाना है, उन सभी के लिए हमारे पास एक ऑनलाइन कोर्स है जो हम हर महीने जो है नया बैच शुरू करते हैं। अगर आपको भी इस ऑनलाइन कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी गई है, इसमें आप एनरोल कर सकते हो।
अगर आपको ऐसी टिप्स चाहिए, ऐसे एजुकेशन चाहिए, मेक श्योर इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें इस चैनल को, हमारे इस सीरीज़ को फॉलो कीजिए और बेहतरीन फोटोग्राफर सिनेमाटोग्राफर बने। एंड तब तक के लिए अगले गुरुवार शाम को छः बजे हम वापस मिलेंगे। Thank you so much, see you next Thursday.